Hello friends, नमस्ते, मैं हूं पुष्पा, pushparealvlogs channel में आप सभी फ्रेंड्स का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ मेरी सभी ऑल फ्रेंड्स अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अभी सुबह के बज रहे हैं, मेरे ख्याल नौ बज रहे होंगे, हाँ नौ तो बज ही गए होंगे। और दिन बता देती हूँ तो संडे का दिन है, छुट्टी का दिन है और तारीख है सत्ताईस अगस्त, सत्ताईस अगस्त और संडे। और फुल <laughs> एनर्जी के साथ वीडियो की शुरुआत करी है मैंने। वैसे तो पहले मेरा मन था कि वीडियो की मैं नहा धोकर वीडियो की शुरुआत करूंगी, फिर मैंने सोचा नहीं, ये सारी चीज़ें भी आप सभी को दिखाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ब्लॉग बनना तो बनता ही है, तो मैंने कहा चलो वीडियो भी शुरू कर देती हूँ, क्योंकि मेरे पास वीडियो, वीडियो नहीं है, ब्लॉग भी ख़त्म हो चुके हैं, तो मैंने कहा वीडियो की शुरुआत भी हो जाएगी और साथ के साथ मेरे काम भी होते रहेंगे। तो इस तरीके से एक अच्छा सा ब्लॉग बन जाता है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत मैं कर चुकी हूँ, नौ बज रहे हैं, टाइम भी बता दिया, दिन तारीख बता दी है। और फ्रेंड्स आज संडे का दिन है और मैं लगी हूँ अपने घर की पूरी डीप सफाई में। डीप सफाई मतलब रोज़ तो झाड़ू पोछा डस्टिंग हम करते ही करते हैं, लेकिन आज मैंने पूरे घर की आ, मतलब जाल निकाली है। ये सिर्फ मंदिर वाला हिस्सा रह गया क्योंकि मैं नहाई नहीं हूँ, नहाने के बाद ही वाला हिस्सा पूरा करूंगी नीचे तक। इस हिस्से को छोड़कर बाकी ऊपर के सारी जालें ये देखिए सारा ये सब मैं ना आ, साफ करी हूँ, सब पर मैंने झाड़ू घुमाई है। इधर फिर बेड की साफ सफाई कर कर चदरे वगैरह मैंने चेंज कर दिए हैं और इधर की भी थोड़ी सी ये सेटिंग चेंज कर दी, इधर की सफाई कर कर, मतलब आज सारी चीज़ें हटा हटा कर साफ़ करी है मैंने। उसके बाद यहाँ ये जो है अलमारी के ऊपर, इस पर भी बहुत धूल और डस्ट हो जाती है, तो ये सारा साफ़ कर कर मैंने चीज़ों को अच्छे से सेट कर दिया है। अलमारी के नीचे वाले हिस्से में भी यहाँ ये डोर जो लगे हुए हैं, ये डोर है, ये भी हट जाता है और डोर और ये भी निकल जाता है। तो ये सारी चीज़ें रोज़ रोज़ तो नहीं हो पाती हटाकर सफाई करना, ये किसी त्यौहार के आने की खुशी में या महीने दो महीने के बाद ही होती है। तो ये सारा हटाकर मैं सारा कबाड़ निकाल चुकी हूँ। पीछे रूम की सारी सफाई हो गई है, आगे रूम की भी सारी सफाई हो गई है। सेम तरीके से फिर मैंने पूरे आगे रूम की भी सफाई करी है, देख सकते हैं आप पूरे घर की जाला निकाली है मैंने अच्छे से, पूरा डीप झाड़ू और डस्टिंग पूरा हो चुका है मेरा। और मैं कचरा दिखाती हूँ आप सभी को, ये देखिए, ये देखिए कितना सारा निकला है, देखिए कितना सारा कचरा दिखता नहीं है और जब निकालो और सफाई करो तो बहुत कचरा निकलता है। तो इतना सारा देखिए रोज़ झाड़ू पोछा होने के बाद भी इतना सारा कबाड़ निकला हुआ है। और इधर से ये भी मैंने निकाल रखा है सारा, क्योंकि धोना है मुझे ये सारा कुछ। यहाँ पर बिदु सफा देख रही है और ये देखिए बिदु अपना एंजॉय कर रही है। तो और फ्रेंड्स अब मेरा सिर्फ लास्ट काम रह रहा है पोछा लगाना, तो डीप पोछा लगाऊंगी वाइपर से भी और का पोछा मैं सारे घर में लगा दूंगी। आज मैं जो है डिटॉल उसमें थोड़ा सा गंगा जल डालकर पोछा लगाऊंगी और इस तरीके से मैं सफाई करूंगी फ्रेंड्स, क्योंकि आज एकादशी भी है, मतलब सावन मास की एकादशी है, लास्ट एकादशी। तो अमावस हो या पूर्णिमा हो या एकादशी हो तो अपने घर में से कुछ कबाड़ निकालना चाहिए, कुछ साफ़ सफाई हमें करना चाहिए, उससे हमारे घर की नेगेटिविटी दूर होती है और पॉजिटिविटी का वास होता है। और ये सारी चीज़ें मैंने अपने बड़ों से सीखी है, अपने घर, मेरे घर में मम्मी वगैरह, मेरे घर में मतलब बड़े लोग मेरे इसी तरीके से त्योहारों पर मतलब कोई बड़ा दिन होता है, जैसे अमावस, पूर्णिमा, एकादशी वगैरह हो गई तो डीप सफाई करते हैं। तो वही आज मैंने भी करी है और हो गया है, बस पोछा लगाना है। तो चलिए लगा लेती हूँ फटाफट पोछा, फिर नहाऊंगी।
उससे पहले फ्रेंड्स बेदू को खानी है आइसक्रीम और ये कल रात मैंने आइसक्रीम बनाकर फ्रिज में डाल दी थी तो ये बन चुकी है तो इसको मैं बाउल में बेदू को दे देती हूँ खाने के लिए। और इस तरीके से मैं घर में ही बेदू के लिए आइसक्रीम बनाती हूँ जब इसको आइसक्रीम खाने का मन होता है। कई बार इसके पापा बाहर की भी ले आते हैं, लेकिन घर वाली आइसक्रीम मुझे ज़्यादा सेफ़ लगती है और हेल्दी भी होती है तो मैंने दे दी है। बेदू खा रही है और यहाँ मैंने पोछे के पानी में गंगा जल और लाइजॉल मिक्स कर लिया और उसके बाद में लगाने जा रही हूँ पोछा। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि जिसके घर में छोटा बेबी हो, छोटे बच्चे हो, मेरी बेटी जैसा हो, उसके घर का काम आसानी से हो जाए। मेरा जहाँ एक काम आधे घंटे में होना होता है वो होता है चालीस पैंतालीस मिनट में, मतलब दस पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा ही लग जाते हैं। तो यहाँ बेदू ने फिर जो है सिंक गीला कर दिया, अपने कपड़े भी गीले कर लिए और तौलिया अपने आप से उतारना था, कई सारी चीज़ें थी, तो जैसे तैसे मना कर उसे मैंने बेड पर बिठाया। उसके बाद पूरे घर का पोछा लगाया और उसके बाद में फिर जो है पोछा कंप्लीट कर कर और मैं बस अब नहा लूँगी। ये मेरा लास्ट काम है पोछा वाला। और इस तरीके से जब मैंने पूरे घर का पोछा लगा दिया तो एक अच्छा सा ही मतलब शुद्ध वातावरण मेरे घर का हो गया और बहुत ही अच्छा लग रहा था। और उसके बाद फिर मैंने जो है हेयर वॉश कर कर नहा लिया क्योंकि ये डस्ट बहुत ज़्यादा उड़ी थी। और उसके बाद नहाकर मैं जो है घर के मंदिर में आ गई हूँ और प्रतिदिन की तरह मैं कर रही हूँ अपने घर के मंदिर में पूजा। और सारा मॉर्निंग का काम फिनिश कर कर नहा धोकर जब आप मंदिर में आकर इस तरीके से पूजा करते हैं ना तो एक अलग ही सुकून और रिलैक्स मिलता है बॉडी को। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए मेरी पूजा पाठ जो है कंप्लीट हो गई है। मैं सूर्य देवता को जल वगैरह भी दे दी। और आप सब में से किसके यहाँ एकादशी का व्रत रखा जाता है बताइएगा। मेरे यहाँ मेरी सासू माँ रखती हैं, अभी तो हम लोग नहीं रखते हैं, सो सिंपल पूजा वगैरह हम लोग करते हैं, तो वो मैं कर ली हूँ। पूजा वगैरह करने के बाद फ्रेंड्स मैं आ गई थी किचन में। तो किचन में अभी तक कुछ नहीं बनाया था मैंने, बेदू को बस सिर्फ मैंने बनाने के साथ दूध के साथ बनाना वगैरह खिला दिया था। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ जो मंदिर में जो गुरुद्वारे वगैरह में कड़ा प्रसाद बनता है ना, वो कड़ा प्रसाद बनाया मैंने। सूजी और आटा और बेसन को मिक्स कर कर घी में भून कर और मैंने पानी के साथ चीनी को मेल्ट कर लिया था और वो इसमें मिक्स कर कर और देखिए एकदम लग रहा है ना कड़ा प्रसाद, और जितना सुंदर यम्मी दिख रहा है ना फ्रेंड्स हलवा, उतना ही टेस्टी बना था। तो बनाकर, क्योंकि फेस फ्रेश और साफ़ सुथरे से मैंने बनाया था, तो मैंने आज एकादशी भी थी तो मैंने भगवान को भोग लगाया। उसके बाद हमने दोनों माँ बेटी ने मॉर्निंग का नाश्ता किया। नाश्ते के 20 मिनट के बाद में मिल रही हूँ आप सभी से फ्रेंड्स। मैंने अपने बाल कॉम करे, बाल सुखाए और उसके बाद जो है मैं थोड़ा सा मतलब जैसे कि नाश्ता किया था मैंने, तो नाश्ता, नाश्ते के बाद या खाने के बाद शाम के समय पर आपको एक्सरसाइज का कोई टाइम नहीं होता, आप किसी भी समय पर एक्सरसाइज कर सकते हैं। लेकिन हाँ, मैं ये चीज़ ज़रूर कहूँगी कि मॉर्निंग में खाली पेट जो एक्सरसाइज करने का बेनिफिट है ना, वो बाकी टाइम में करने से नहीं होगा। तो जिस फ्रेंड्स को वेट लॉस करना है तो वो अर्ली मॉर्निंग खाली पेट ही करे तो बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, नहीं तो शाम के समय पे तीन से चार के बजे में करे तो बेस्ट रिजल्ट मिलता है। लेकिन मेरे को अभी वजन वगैरह नहीं लूज़ करना है, मैं तो नॉर्मल ही हेल्दी रहने के लिए कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो मैं नाश्ता वगैरह कर कर बीस मिनट का गैप देकर, मतलब नाश्ते के बाद या तुरंत खाने के बाद इस तरीके से एक्सरसाइज वगैरह नहीं करना चाहिए, तो थोड़ा सा गैप देकर फिर आप कर सकती हैं। जैसे मैं कर रही हूँ वैसे आप भी बिल्कुल कर सकती हैं। जिनका वजन बिल्कुल ही कम नहीं हो रहा, बिल्कुल मतलब सब कर कर हार चुके हैं फिर भी मोटापा नहीं कम हो रहा, तो वो फ्रेंड्स कुछ ना कर कर बत्तीस बार फॉर्मूले को फॉलो करें। अपने लिए 24 घंटे में से मात्र 30 से 35 मिनट निकालें और उस बीच में आप कुछ ना कर कर कुछ योगा वगैरह करें और मात्र आप दो एक्सरसाइज करें, सिर्फ ज़्यादा नहीं, दो ही एक्सरसाइज करेंगी आप तो भी आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। क्योंकि थाई फेट और बेली फेट से ही ज़्यादा करके लेडीज़ हो या जेंट्स परेशान होते हैं, यही ज़्यादा निकलता है हमारा थाई फेट और बेली फेट ही बड़ा ख़राब लगता है देखने में। तो मात्र दो एक्सरसाइज भी यदि आप कंटिन्यू करेंगे, गुनगुना पानी पियेंगे और एक्सरसाइज करेंगे, योगा वगैरह करेंगे, तो चबाकर खाएंगे तो आपको हंड्रेड हंड्रेड परसेंट जो है रिजल्ट मिलेगा। थाई फैट और बेली फैट आपका ऑटोमेटिकली घटना शुरू होगा। उसके लिए फ्रेंड्स थोड़ा सा मेहनत तो करनी पड़ेगी, तो मेहनत करिए और बत्तीस बार फॉर्मूले को फॉलो करिए, क्योंकि मैं पहले भी बताई हूँ ये formula जो है बहुत ही बेस्ट formula है। तो जो पूरे शरीर के के फैट से परेशान है वो तीस मिनट की एक्सरसाइज को अपने रूटीन में शामिल करें और कुछ एक्सरसाइज कर कर जो नॉर्मल एक्सरसाइज मैं कर रही हूँ ना, इन्हीं सारी एक्सरसाइज कर को आप जो है फास्ट होकर करें, पंद्रह से बीस के सेट में करें और चबा कर खाएं, बाहर का ना खाएं और अपना हेल्दी डाइट फॉलो करें और एक्सरसाइज वगैरह तो ज़रूर करें, तो आपको ज़रूर ही रिज़ल्ट मिलेगा फ्रेंड्स। तो उसके बाद मैंने जो है एक्सरसाइज कर कर कपड़े वगैरह धोए, जैसे कि मैंने बताया आप सभी को, सुबह में मैंने घर में काफ़ी सारी सफाई करी थी। ये मंदिर का पर्दा और मंदिर की फूलमाला वगैरह सारी धो दी है मैंने। और फ्रेंड्स मेरे जो है मेरे को आज टाइम मिल गया, संडे का दिन था, तो मैंने तो रक्षाबंधन की सफाई कर ली है। रक्षाबंधन, जन्माष्टमी हमारा त्यौहार आ रहे हैं और ऐसे में घर में अच्छी सी सफाई होनी चाहिए। और आज एकादशी भी थी तो मैंने कहा चलो कर ही लेते हैं आज, है ना। तो फाइनली मेरे घर में की तो पूरी साफ़ सफाई हो चुकी है, बस मंदिर रह गया, वो मैं शाम के समय में करूँगी। और उसके बाद नीचे आ गई थी मैं, तो आज मैंने खाने में बनाया है दलिया, दलिए को मतलब खिचड़ी टाइप बनाया है मैंने, आलू प्याज वगैरह सारी चीज़ें, टमाटर वगैरह डालकर बहुत ही टेस्टी बना था ये, और अचार के साथ ना। तो दोपहर का लंच हमारा हो गया है, क्योंकि आज एकादशी थी तो मैंने खिचड़ी नहीं बनाई थी।
दलिए वाली खिचड़ी बनाई थी। इस तरीके से दलिए वाली खिचड़ी भी बहुत हेल्दी होती है। मेरी सभी रेसिपी फ्रेंड्स बहुत हेल्दी होती है, कम मिर्च मसाले वाली, कम ऑयल वाली होती है। बत्तीस बार के लिए हो या नॉर्मल भी बच्चों के लिए आप बना सकते हैं। सुपर रेसिपी होती है मेरी। तो यहाँ पर उसके बाद मैं फ्रेंड्स दोपहर के खाने के बाद सीधे शाम को मिल रही हूँ। वही मैंने जैसे कि बोला कि शाम को तीन बज रहे हैं अभी, तीन साढ़े तीन का टाइम हो रहा होगा। मैं दोपहर में थोड़ा रेस्ट करी थी और रेस्ट के बाद मैं अभी उठी हूँ तो दोबारा फिर से मैं जो है ये मंदिर वाला जो सफाई का काम रह गया था ना, ये मेरे दिमाग में कहीं ना कहीं घूम रहा था। पूरा घर डीप हो चुका था और मंदिर रह गया था। और ये देखिए लक्ष्मी गणेश की मूर्ति दिखा रही थी मैं आप सभी को। तो मैंने कहा अब इसको नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि आलस लग गया तो ये रह ही जाएगा। तो फिर मैंने शाम के समय पर इसको भी क्लीन कर दिया। देखिए ऊपर का सारा पार्ट साफ़ कर कर मैंने सारी चीज़ों को, दवाइयाँ वगैरह होती हैं ऊपर यहाँ पर, क्योंकि बेदू के डर से मैं ऊपर ही रखती हूँ दवाइयाँ। नीचे होती है तो बेदू सारा ख़राब करती है और मैं ऊपर ही रखती हूँ हमेशा दवाइयों को। तो सारी बेस्ट दवाइयाँ जो थी ख़राब वो हटाकर मैंने साफ़ सुथरे से दवाइयों को साफ़ कर कर रख दिया। उसके बाद जो है नीचे के साइड में यहाँ पर मैं पूजा पाठ का सामान रखती हूँ, सारा पूजा पाठ का सामान होता है यहाँ पर मेरा। तो इस एरिया को भी मैंने साफ़ कर कर पेपर बिछा कर सारी चीज़ें देखिए सेट कर दी। तो मेरा मंदिर की सफाई का काम भी शाम के समय पर डन हो गया था फ्रेंड्स। उसके बाद मैं सीधे मिल रही हूँ आप सभी से रात के डिनर के टाइम पर। तो डिनर का टाइम मतलब अभी करीबन बज रहे हैं साढ़े सात या सात चालीस, ऐसा ही टाइम हो रहा था, इससे ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ रात के डिनर में यम्मी से गेहूँ के और गेहूँ बेसन सूजी का चीला। आज सवेरे में गेहूँ बेसन सूजी का ही हलवा भी खाया था हमने और सेम तरीके का ही मैंने यम्मी सा ही शाम के समय में चीला बनाया है। इसमें मैंने प्याज, टमाटर, खीरा, कड़ी पत्ता वगैरह अच्छे से डालकर मतलब हेल्दी तरीके से मैंने इस चीले को बनाया है। रेसिपी इसकी मेरे चैनल पर मैंने पहले भी शेयर करी हुई है अपने वीडियोज़ में, तो चेक कर लीजिएगा। और बहुत ही अच्छा हेल्दी सा चीला बन के तैयार होता है। हल्की भूख हो तो आप इस तरीके से खा सकते हैं बना के। तो इस समय हम लोग को ज़्यादा कुछ खाने का मन नहीं था तो हमने यही चीले सॉस के साथ और दही के साथ खाए थे मैंने। तो दही के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं।
और खाना पीना हो गया फ्रेंड्स हम लोग का, और मैं थोड़ा सा अब यहीं पर घूम लेती हूँ, टहल लेती हूँ। और मैं ना खाने के बाद फ्रेंड्स कभी बैठती नहीं हूँ, कभी सोती नहीं हूँ, टहलती हूँ या तो वज्रासन में बैठती हूँ। अब इस वीडियो का भी एंड करूँगी, मिलती हूँ अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक take care and bye bye friends.